हेलो बच्चों, चलिए देखते हैं class eight new NCERT math के अकॉर्डिंग एक्सरसाइज 8.2 का क्वेश्चन नंबर वन क्या है। Find the product of the following pair of monomials. यहाँ पे क्या है, हमें पेयर ऑफ मोनोमियल्स दे रखे हैं जिनकी हमें प्रोडक्ट फाइंड आउट करनी है। अब मोनोमियल होते क्या हैं? वो होते हैं जिनके अंदर एक सिंगल टर्म होती है, उसको हम मोनोमियल कहते हैं। अब यहाँ पे देखो आपको एक सिंगल सिंगल टर्म दिखाई दे रही है, तो ये हमारे क्या हैं, सारे मोनोमियल्स हैं। इनकी प्रोडक्ट आपको फाइंड आउट करनी है। बड़ी सिंपल होती है प्रोडक्ट फाइंड आउट करनी। तो सबसे पहले देखेंगे यहां पे फर्स्ट पार्ट के अंदर हमें क्या दे रखा है, फोर। इसकी प्रोडक्ट हमें किससे फाइंड आउट करनी है, सेवन पी से। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास इंटीजर वैल्यू है ना उनकी प्रोडक्ट करेंगे। फोर की सेवन से मल्टीप्लाई की तो फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, और उसके बाद हमारे पास देखना है हमें इंग्लिश अल्फाबेट क्या दे रखा है, पी दे रखा है, उस पी को हम एज it is लिख देंगे, बस ये आ गई हमारे पास प्रोडक्ट। अब सेकंड पार्ट के अंदर देख लेते हैं। सेकंड पार्ट के अंदर हमें क्या दे रखा है, माइनस का फोर पी, इसकी प्रोडक्ट करनी है हमें सेवन पी से। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहां पे इंटीजर वैल्यू की प्रोडक्ट करो, सेवन की फोर से मल्टीप्लाई की ट्वेंटी एट, साइन किसका है, माइनस का। फिर यहां पे देखो पी है और ये भी पी है, तो पी की पी से प्रोडक्ट कैसे होगी, यहां पे पावर देखो क्या है वन, और इस पे भी पावर क्या है वन। तो अगर सेम अल्फाबेट है और उनकी अगर हमें प्रोडक्ट करनी है तो पावर्स को ऐड कर देते हैं। तो यहां पे क्या हो जाएगा, पी की पावर वन और वन टू, तो ये आ गई हमारे पास प्रोडक्ट। ठीक है, थर्ड पार्ट देख लेते हैं। थर्ड पार्ट के अंदर हमें क्या दे रखा है, माइनस का फोर पी, इसकी प्रोडक्ट हमें करनी है सेवन पी क्यू से। अब इसकी देखेंगे प्रोडक्ट, यहां पे फोर की सेवन से की तो ट्वेंटी एट, साइन किसका आएगा, माइनस का। अब यहां पे p की पावर क्या है वन, यहां भी p की पावर क्या है वन, तो p की p से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ गया, p की पावर टू। अब q अकेला रह गया, यहां पे तो q नहीं है, तो इस q को भी इसके साथ हम राइट डाउन कर देंगे, तो ये आंसर आ गया। अब फोर्थ पार्ट पे मूव ऑन करते हैं। फोर्थ पार्ट के अंदर हमें क्या दे रखा है, फोर पी क्यूब, तो लिखेंगे यहां पे फोर पी क्यूब, इसकी प्रोडक्ट हमें किससे करनी है, माइनस के थ्री पी से। सबसे पहले हमें क्या करना है, इंटीजर वैल्यूज की हमें प्रोडक्ट करनी है। माइनस थ्री की फोर से करेंगे तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, माइनस का ट्वेल्व। यहां पी की पावर थ्री है, यहां पे पी की पावर वन है, तो प्रोडक्ट करते टाइम सेम बेस की पावर क्या हो जाएंगी, ऐड, तो थ्री और वन क्या हो गया फोर, तो पी की पावर फोर, ये आंसर आ गया। लास्ट पार्ट पे मूव ऑन करते हैं, फिफ्थ पार्ट पे। यहां पे क्या है हमारे पास फोर पी, इसकी प्रोडक्ट हमें किससे करनी है, जीरो से। अब किसी भी नंबर को अगर हम जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो नंबर क्या बन जाता है, जीरो ही बन जाता है, बस ये आपको ध्यान देना है। ठीक है, ये आ गई हमारे फाइनल आंसर। अब आपसे मैं एक छोटा सा क्वेश्चन पूछता हूं, उसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। अगर मैं फोर पी को जीरो से डिवाइड करता हूं तो इसका आंसर कौन सा आएगा? फर्स्ट ऑप्शन दे रहा हूं मैं वन आएगा, सेकंड ऑप्शन दे रहा हूं मैं इसका फोर पी आएगा, थर्ड ऑप्शन दे रहा हूं मैं यहां पे इसका आंसर जीरो आएगा और फोर्थ ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूं इसका आंसर इन्फिनिटी आएगा, मतलब नॉट डिफाइंड। इनमें से आपको आंसर मुझे कमेंट करना है, देखता हूं मैं किसका मैथ या किसके बेसिक कंसेप्ट ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करके जरूर बताना है। क्या है question number second? Find the area of a rectangle with the following pair of monomials as their length and breadth respectively. हमें यहां पे क्या दे रखे हैं? पेयर ऑफ मोनोमियल्स दे रखे हैं, जिनको आपको रेक्टेंगल की लेंथ और ब्रेड्थ काउंट करना है। जो आगे मोनोमियल गिवन मिलेगा वो आपकी लेंथ ऑफ रेक्टेंगल होगी और सेकंड वाला आपकी ब्रेड्थ ऑफ रेक्टेंगल होगी। तो उनकी हेल्प से हमें area of rectangle find out करना है। अब सबसे पहले मूव ऑन करते हैं फर्स्ट पार्ट के ऊपर। यहां पे लिखेंगे area of rectangle, area of rectangle क्या होगा? Length multiply breadth, length multiply breadth, ये हमारे पास फॉर्मूला होता है। ठीक है, अब यहां पे फर्स्ट पार्ट के अंदर देखो लेंथ हमें क्या दे रखी है, लेंथ इक्वल टू है हमारी P और ब्रेड्थ जो है हमारी ब्रेड्थ इक्वल टू दे रखी है हमें Q। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या हो जाएगा? Area equal to length into breadth करना है। लेंथ क्या है P, मल्टीप्लाई ब्रेड्थ क्या है Q। तो P और Q की अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूं तो एरिया इक्वल टू क्या आ गया, P और Q की मल्टीप्लाई PQ। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। कुछ इस तरीके से आपको क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करना है ताकि आपके फुल मार्क्स मिले। ठीक है, अब सभी क्वेश्चंस को हम ऐसे ही लिख के करेंगे। सेकंड पार्ट को देख लेते हैं। सेकंड पार्ट के अंदर हमें लेंथ क्या दे रखी है, ऐसे लिखेंगे लेंथ इक्वल टू टेन एम और ब्रेड्थ जो हमें दे रखी है ब्रेड्थ इक्वल टू फाइव एन। अब एरिया क्या हो जाएगा, यहां पे निकाल लेते हैं इसका area. Area equal to length into breadth. तो हमारे पास क्या आ गया, लेंथ क्या है टेन एम मल्टीप्लाई फाइव एन। अब प्रोडक्ट करने का सिंपल सा तरीका है, पहले क्या है इंटीजर्स वैल्यू की प्रोडक्ट करेंगे बच्चों। टेन की फाइव से मल्टीप्लाई फिफ्टी, फिर m की n से मल्टीप्लाई तो एम एन, क्योंकि दोनों अलग अलग अल्फाबेट हैं तो उनको हम यहां पे साथ में लिख देंगे। तो ये आ गया मेरे पास area of second part. Next देखते हैं इसके थर्ड पार्ट पे। यहां पे देखो हमें लेंथ क्या दे रखी है थर्ड पार्ट में, इस तरीके से लिख लेंगे length equal to twenty x square और ब्रेड्थ क्या दे रखी है, breadth equal to five y square. तो एरिया इक्वल टू क्या होगा, area equal to length multiply breadth. तो बस सिंपली यहां पे वैल्यू पुट कर देंगे ट्वेंटी एक्स स्क्वायर, इसकी प्रोडक्ट हमें किससे करनी है, फाइव वाई स्क्वायर से। चलिए भाई पहले इंटीजर वैल्यू की प्रोडक्ट करते हैं, ट्वेंटी की फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फाइव का क्या होता है, हंड्रेड। यहां पे एक्स स्क्वायर है, यहां पे वाई स्क्वायर है, दोनों अलग अलग इंग्लिश अल्फाबेट हैं, तो इनको डायरेक्टली हम साथ साथ लिख देंगे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। बिल्कुल सिंपल था। फोर्थ पार्ट पे मूव ऑन करते हैं। यहां पे देखो लेंथ क्या दे रखी है, ऐसे जरूर राइट डाउन करना है आपको। ये हमें दे रखी है फोर एक्स और ब्रेड्थ क्या दे रखी है हमें, breadth equal to three x square. तो एरिया इक्वल टू क्या हो जाएगा बच्चों, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ। तो लेंथ कितनी है हमारे पास, फोर एक्स, इसकी प्रोडक्ट किससे करेंगे हम, थ्री एक्स स्क्वायर से करेंगे। अब यहां पे देखो सबसे पहले हमें क्या करना है, इंटीजर वैल्यू के इंटीजर से, तो फोर की थ्री से मल्टीप्लाई, फोर थ्री जा ट्वेल्व, एक्स की पावर यहां वन है, यहां पे एक्स की पावर टू है, दोनों सेम अल्फाबेट मिल गए तो पावर क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी। तो एक्स की पावर क्या हो गया, टू और वन थ्री, तो ट्वेल्व एक्स क्यूब क्या हो गया, area of rectangle, and this is the answer. अब फिफ्थ पार्ट देख लेते हैं क्या दे रखा है हमारा यहाँ पे। लेंथ इक्वल टू क्या है, length equal to three M N और ब्रेड्थ क्या है, breadth equal to four N P. तो एरिया इक्वल टू क्या होगा बच्चों, area equal to length multiply breadth. तो लेंथ की वैल्यू थ्री एम एन, इसकी प्रोडक्ट करनी है हमें फोर एन पी से। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, इंटीजर वैल्यू की प्रोडक्ट, फोर थ्री जा क्या हो गया ट्वेल्व। फिर देखो बच्चों पहला अल्फाबेट क्या है, एम, एम यहां पे नहीं है, ठीक है भाई, एन है, एन इसमें भी है इसमें भी है, तो एन की एन से प्रोडक्ट करेंगे तो एन स्क्वायर। फिर हमारा एम अकेला है और पी अकेला है, तो इस तरीके से लिख सकते हैं। आपको बुक के अंदर इसका आंसर इस तरीके से भी मिल सकता है, ट्वेल्व पहले एम की इससे मल्टीप्लाई की तो एम एज इट इज, फिर एन की एन से की तो एन स्क्वायर और फिर पी। ऐसे भी लिख सकते हैं, आगे पीछे कैसे भी लिख सकते हैं, दोनों का मीनिंग सेम है। ठीक है, ये हमारा फाइनल आंसर हो गया, क्लियर हो गया। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या दे रखा है।
अब क्वेश्चन नंबर थर्ड के अंदर दे रखा है complete the table of products. हमें यहां पे फर्स्ट मोनोमियल्स दे रखे हैं इस तरीके से रो वाइज, और सेकंड मोनोमियल्स हमें दे रखे हैं कॉलम वाइज। तो हमें इनकी प्रोडक्ट करके इन ब्लैंक्स के अंदर राइट डाउन करना है। बड़ा सिंपल है, ध्यान से देखो। उसने पहली प्रोडक्ट करके दिखा रखी है कि 2x की 2x से मल्टीप्लाई करेंगे तो 4x square आपका आंसर आएगा। फिर हमें क्या करना है, 2x की मल्टीप्लाई करनी है माइनस के 5y से, तो यहां पे करेंगे हम 2x मल्टीप्लाई माइनस का 5y करते हैं भाई, 5 टू जा माइनस का 10, x और y की प्रोडक्ट करेंगे तो xy, तो यहां पे मेरा क्या आ जाएगा माइनस का 10xy। ये हमारे पास क्या आ गया, आंसर आ गया इसके अंदर। फिर हमें किसकी प्रोडक्ट करनी है, 2x की 3x square से, तो यहां पे लिखेंगे 2x मल्टीप्लाई 3x square, तो क्या आ गया मेरे पास 3 टू जा 6, x की और x स्क्वायर की प्रोडक्ट करेंगे, यहां पे x की पावर 1 तो क्या हो जाएगा x की पावर 3 हो जाएगा। फिर 2x की मल्टीप्लाई करेंगे माइनस के 4xy से, तो 2x मल्टीप्लाई माइनस का 4xy, 4 टू जा क्या हो गया माइनस का 8, x की पावर 1 x की पावर 1 तो x की पावर 2y, ये आंसर आ गया। नेक्स्ट प्रोडक्ट करनी है हमें 2x की मल्टीप्लाई 7x स्क्वायर y से, तो 7 टू जा क्या हो गया हमारा यहां पे 14, x की पावर 1 और 2 क्या हो गया x की पावर 3 और y एज इट इज. और लास्ट प्रोडक्ट क्या है हमारी 2x की मल्टीप्लाई हमें करनी है माइनस के 9x स्क्वायर y स्क्वायर से, तो माइनस नाइन टू जा क्या हो गया माइनस का 18, यहां पे x की पावर 1 यहां पे x की पावर 2, तो क्या आ गया x की पावर 3 और y की पावर 2। अब इन सभी वैल्यूज को हम इस रो के अंदर राइट डाउन कर देते हैं। तो यहां पे देखो 2x की और माइनस फाइव वाई की प्रोडक्ट जो आई थी माइनस का टेन एक्स वाई आई थी, राइट डाउन कर दी हमने। सेकंड जो प्रोडक्ट आई है 2x की और थ्री एक्स स्क्वायर की, वो आई है हमारी सिक्स एक्स क्यूब। फिर 2x की और माइनस फोर एक्स वाई की करेंगे तो हमारे पास क्या आ गया टू फोर जा minus eight x square y. ऐसे ही 2x की इससे करेंगे तो क्या आ गया मेरे पास फोर्टीन एक्स स्क्वायर वाई। फिर 2x की इससे की तो माइनस का eighteen x cube y square. समझ में आ गया किस तरीके से प्रोडक्ट करनी है हमें। अब इनको हम बारी बारी से फिलिंग द ब्लैंक्स को फिल कर लेते हैं। अब यहां पे देखो माइनस फाइव की टू एक्स से करेंगे, इसकी इससे एक एक से करते चलेंगे, पहले इससे फिर इससे फिर इससे फिर इससे। माइनस फाइव की टू से की माइनस का टेन, एक्स की वाई से करेंगे तो एक्स वाई आ गया। फिर माइनस फाइव की माइनस फाइव से करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव।
y की y से करेंगे तो y की पावर टू आ गया। आगे ये हमें प्रोडक्ट ऑलरेडी करके दे रखी है, माइनस फाइव वाई की इससे करेंगे माइनस फोर माइनस फाइव की product twenty, x as it is, और y और y की प्रोडक्ट करेंगे तो y की पावर टू आ गया। फिर इसके करेंगे सेवन फाइव जा माइनस का थर्टी फाइव, एक्स स्क्वायर, y की y से करेंगे तो y square, minus five y की इससे करेंगे तो फाइव नाइन जा forty five, x square y square है यहां पे, y से करेंगे तो क्या आ जाएगा, y क्यूब आ जाएगा। अब प्रोडक्ट आपको समझ में आ गई किस तरीके से राइट डाउन करनी है, आप इनको इजीली कर सकते हैं। अब यहां पे इनको लिख देते हैं एक बार, थ्री टू जा सिक्स, एक्स स्क्वायर एक्स की करेंगे तो एक्स की पावर थ्री, थ्री फाइव जा माइनस का फिफ्टीन, एक्स स्क्वायर वाई की करेंगे तो x square y, three x square की थ्री एक्स स्क्वायर से करेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन और एक्स की पावर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। फिर थ्री फोर जा माइनस का ट्वेल्व, एक्स की power three y, three x square की इससे करेंगे सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और एक्स स्क्वायर की एक्स स्क्वायर से एक्स की पावर फोर वाई। नेक्स्ट करेंगे थ्री नाइन जा माइनस का ट्वेंटी सेवन, एक्स की पावर फोर वाई की पावर टू। नेक्स्ट आ जाओ, माइनस फोर टू जा एट, एक्स एक्स की मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर वाई, फिर माइनस फाइव फोर जा प्लस का twenty, x y square, minus four की थ्री से की तो माइनस का ट्वेल्व, एक्स की पावर थ्री वाई, इसकी माइनस माइनस की करेंगे तो प्लस का सिक्सटीन, एक्स की एक्स से एक्स स्क्वायर, वाई की वाई से y square, minus four seven जा माइनस का ट्वेंटी एट, एक्स की पावर थ्री हो जाएगा और वाई की पावर टू हो जाएगा, माइनस फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, एक्स की पावर थ्री वाई की पावर थ्री। ठीक है, सेम जो अल्फाबेट मिल जाए तो आपको पावर ऐड कर देनी है, नहीं तो उनको एज इट इज लिख देना है। नेक्स्ट देखते हैं, सेवन टू जा फोर्टीन, यहां पे एक्स स्क्वायर है, यहां पे एक्स है तो एक्स की पावर थ्री वाई, फिर सेवन फाइव जा माइनस का thirty five, x square y square, seven three जा twenty one, x square x square की मल्टीप्लाई एक्स की पावर फोर वाई, सेवन फोर जा माइनस का ट्वेंटी एट, एक्स स्क्वायर की एक्स से करेंगे तो एक्स की पावर थ्री, वाई की वाई से करेंगे तो वाई स्क्वायर, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, एक्स स्क्वायर की एक्स स्क्वायर से की तो एक्स की पावर फोर, वाई की वाई से करेंगे तो वाई की पावर टू, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, माइनस का सिक्सटी थ्री हो जाएगा, एक्स की पावर फोर वाई की पावर थ्री। अब लास्ट हमारे पास यहां पे रो बच गई, तो माइनस नाइन टू जा क्या हो गया, माइनस का एटीन, एक्स स्क्वायर एक्स की मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स की पावर थ्री वाई की पावर टू, फिर माइनस माइनस प्लस हो गया, नाइन फाइव जा क्या होता है फोर्टी फाइव, X square as it is आ जाएगा, वाई स्क्वायर की वाई से मल्टीप्लाई वाई की पावर थ्री, फिर माइनस नाइन थ्री जा माइनस का twenty seven, x square x square की प्रोडक्ट बच्चों एक्स की power four, y square as it is आ जाएगा। माइनस नाइन की फोर से थर्टी सिक्स, एक्स की पावर थ्री वाई की पावर थ्री, माइनस नाइन सेवन जा माइनस का सिक्सटी थ्री, एक्स की पावर फोर वाई की पावर थ्री, माइनस नाइन की माइनस नाइन से eighty one, x square x square की मल्टीप्लाई एक्स की power four, y square y square की वाई की पावर फोर। आई होप आपको समझ में आ गया किस तरीके से मुझे टेबल कंप्लीट करनी है। फर्स्ट रो मैंने कंप्लीट करके दिखा दी थी, नेक्स्ट रो आपको खुद से ट्राई करनी है। कहीं पे दिक्कत लगे तो आप यहां से आंसर मैच कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं क्या है। Obtain the volume of rectangular box with the following length, breadth and height respectively. हमें यहां पे फोर पार्ट्स के अंदर लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट दे रखी है, तो हमें volume of rectangle find out करना है। बड़ा सिंपल है। सबसे पहले फर्स्ट पार्ट को समझ लेते हैं। यहां पे हमें क्या दे रखा है, लेंथ दे रखी है, लेंथ इक्वल टू क्या है, फाइव ए है। उसके बाद हमें ब्रेड्थ दे रखी है, ब्रेड्थ लिख लेते हैं। ब्रेड्थ इक्वल टू क्या दे रखा है, थ्री ए स्क्वायर दे रखी है। उसके बाद हम हाइट देख लेते हैं, हाइट क्या दे रखी है हमें, ये हमें दे रखी है सेवन ए की पावर फोर। अब हमें वॉल्यूम निकालना है, तो वॉल्यूम किसके इक्वल होता है, वॉल्यूम ऑफ रेक्टेंगल, रेक्टेंगल क्या होगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ और मल्टीप्लाई हाइट, यही फॉर्मूला होता है हमारा। बस हमें इन तीनों को मल्टीप्लाई कर देना है। तो वॉल्यूम इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारा फर्स्ट पार्ट के अंदर, लेंथ क्या है फाइव ए, इसकी प्रोडक्ट किससे होगी थ्री ए स्क्वायर से, फिर इसकी प्रोडक्ट सेवन ए की पावर फोर से। अब कोई भी वैल्यू दे रखी हो, कितनी भी मोनोमियल्स दे रखी हो, आपको प्रोडक्ट करते टाइम एक ही तरीका याद रखना है बस। सबसे पहले इंटीजर वैल्यू की प्रोडक्ट करेंगे, तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन की सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन जीरो फाइव, पहला काम खत्म हो गया। उसके बाद इंग्लिश अल्फाबेट चेक करेंगे, यहां पे देखो ए है, ए की पावर वन है, यहां पे ए की पावर टू है, यहां पे ए की पावर फोर है, तीनों की तीनों ए है, सेम इंग्लिश अल्फाबेट है, तो पावर्स क्या हो जाएंगी ऐड। तो यहां पे आ जाएगा मेरे पास ए, इसकी पावर फोर और टू सिक्स और वन सेवन, तो वन जीरो फाइव ए की पावर सेवन क्या हो गया, वॉल्यूम हो गया हमारा इस रेक्टेंगल का। समझ में आ गया फर्स्ट पार्ट। सेकंड पार्ट को देखते हैं। सेकंड पार्ट के अंदर हमें क्या दे रखा है, लिख लेंगे लेंथ इक्वल टू टू पी, ब्रेड्थ को हम बी से डिनोट कर लेते हैं, वो क्या दे रखा है फोर क्यू, और हाइट को हम एच से डिनोट कर लेते हैं, वो हमें क्या दे रखा है एट आर दे रखा है। तो वॉल्यूम इक्वल टू किसके हो जाएगा बच्चों, length multiply breadth multiply height. तो वैल्यू पुट कर लेते हैं। लेंथ क्या है टू पी, इसकी मल्टीप्लाई फोर क्यू से, इसकी मल्टीप्लाई एट आर से। अब सिंपल आंसर देखो क्या आएगा। पहले इंग्लिश अल्फाबेट की प्रोडक्ट नहीं करेंगे, पहले इंटीजर की करो। टू फोर जा एट, एट एट जा सिक्सटी फोर। फिर देखो यहां पे पी, पी है, यहां पे क्यू है, यहां पे आर है, तीनों अलग अलग इंग्लिश अल्फाबेट है, तो सिंपली प्रोडक्ट क्या आ जाएगी, पी क्यू आर आ जाएगी। समझ में आ गई ना बात। ये हो गया हमारा वॉल्यूम। अब थर्ड पार्ट को देख लेते हैं। थर्ड पार्ट के अंदर हमें क्या दे रखा है, लेंथ इक्वल टू दे रखी है एक्स वाई, ब्रेड्थ हमें दे रखी है टू एक्स स्क्वायर वाई और हाइट हमें दे रखी है टू एक्स वाई स्क्वायर। तो फॉर्मूला लिखेंगे यहां पे volume equal to length multiply breadth into height. तो यहां पे देखो लेंथ क्या है एक्स वाई, इसकी product two x square y से, और हाइट क्या है हमारे पास टू एक्स वाई स्क्वायर। अब इनकी प्रोडक्ट कर लेंगे। सबसे पहले देखो इंग्लिश अल्फाबेट यहां पे क्या है एक्स वाई, यहां एक्स स्क्वायर वाई, यहां पे एक्स वाई स्क्वायर, और इंटीजर वैल्यू क्या है टू, टू और वन। तो टू टू जा क्या हो गया फोर। अब सबसे पहले देखो एक्स आ गया मेरा, एक्स चेक करो कितने हैं, यहां पे एक्स की पावर वन, यहां पे एक्स की पावर टू, यहां पे भी एक्स की पावर वन। तो एक्स की टोटल पावर कितनी होगी टू और वन, थ्री और वन, फोर, तो एक्स की पावर फोर। फिर वाई की पावर गिन लो, यहां पे वाई की पावर वन है, यहां भी वन है, यहां टू है, तो वन और वन, टू और टू, फोर, तो वाई की पावर फोर। तो ये आ गया मेरा फाइनल आंसर आ गया वॉल्यूम ऑफ दिस रेक्टेंगल। अब फोर्थ पार्ट देख लेते हैं क्या है। फोर्थ पार्ट के अंदर लेंथ क्या दे रखी है हमें ए, ब्रेड्थ क्या दे रखी है हमें टू बी, और हाइट हमें क्या दे रखी है थ्री सी। तो वॉल्यूम सिंपली क्या हो जाएगा हमारा, volume equal to length multiply breadth multiply height. तो लेंथ की value A multiply two B multiply three C. तो क्या आ गया यहां पे टू की थ्री से मल्टीप्लाई, टू थ्री जा सिक्स, ए बी और सी की मल्टीप्लाई ए बी सी। बस ये आंसर आ गया मेरा, सिंपल था। यहाँ पे अलग अलग इंग्लिश अल्फाबेट थे तो पावर ऐड करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली उनको हम राइट डाउन कर देंगे। लास्ट पार्ट देख लेते हैं इसका क्या है, question number five, obtain the product of these monomials. हमें यहां पे मल्टीपल मोनोमियल्स दे रखे हैं जिनकी हमें प्रोडक्ट फाइंड आउट करनी है। बिल्कुल सिंपल है, फर्स्ट पार्ट के अंदर देखेंगे प्रोडक्ट।
क्या आएगी? पहले देखो हमारे पास मोनोमियल क्या है, एक्स वाई, इसकी प्रोडक्ट किससे, वाई जेड से, और इसकी प्रोडक्ट किससे, जेड एक्स से। सिंपली करना क्या है, पहले तो इंटीजर वैल्यू देखो नहीं है तो इंग्लिश अल्फाबेट पे नजर डालेंगे। यहाँ पे x मिल गया, x की पावर वन है, यहाँ x नहीं है, यहाँ x है, तो टोटल x कितने मिले मुझे, टू, तो x की पावर क्या हो गई, टू, पावर ऐड हो गई। फिर ऐसे ही y को चेक करेंगे, y भी टू है तो y स्क्वायर हो गया। ऐसे ही चेक करेंगे टू टाइम्स z है तो z स्क्वायर हो गया, ये आंसर बन गया था ना सिंपल। सेकंड पार्ट देख लेते हैं। सेकंड पार्ट के अंदर क्या है, हमारी प्रोडक्ट जो आएगी, प्रोडक्ट इक्वल टू ए की मल्टीप्लाई माइनस के ए स्क्वायर से और मल्टीप्लाई ए की पावर थ्री से। तो भाई देखो तीनों के तीनों इंग्लिश अल्फाबेट सेम है तो पावर्स ऐड हो जाएंगी, तो यहाँ पे वन, यहाँ टू, यहाँ थ्री, तो टोटल हो गई सिक्स, तो आंसर आ गया ए की पावर सिक्स। अब माइनस साइन ए की टर्म के आगे है तो हम यहाँ पे माइनस साइन लगा देंगे, ठीक है। अब थर्ड पार्ट के अंदर देखते हैं क्या है। थर्ड पार्ट के अंदर प्रोडक्ट देखो हमें फोर मोनोमियल्स दे रखे हैं तो घबराने की जरूरत नहीं है। टू की मल्टीप्लाई किससे, फोर वाई से, इसकी मल्टीप्लाई एट वाई स्क्वायर से और इसकी मल्टीप्लाई सिक्सटीन वाई क्यूब से। तो पहले इंटीजर वैल्यू को चेक करेंगे, टू फोर जा एट, एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर की हमें किससे मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, सिक्सटीन से। अब सिक्सटी फोर की अगर हम सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो मेरे पास आ जाएगा वन जीरो टू फोर प्रोडक्ट करके, तो यहां पे आ गया वन जीरो टू फोर। अब इंग्लिश अल्फाबेट देखो, यहां पे y है, ये भी y है, ये भी y है, पावर ऐड कर दो, थ्री और टू फाइव और वन सिक्स, तो y की पावर सिक्स, ये आंसर बन गया है ना सिंपल। फोर्थ पार्ट देख लेते हैं, फोर्थ पार्ट के अंदर क्या है, product equal to A multiply two B multiply three C और मल्टीप्लाई सिक्स ए बी सी, ये हमें वैल्यूज दे रखी हैं। तो यहां पे प्रोडक्ट देखेंगे सबसे पहले इंटीजर वैल्यू की, सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन टू जा थर्टी सिक्स। फिर ए की मल्टीप्लाई करेंगे, ए देखो कितने टाइम्स है, टू टाइम्स, तो ए की पावर टू। फिर बी की बी से मल्टीप्लाई करेंगे, बी की पावर टू, सी की सी से मल्टीप्लाई करेंगे, सी की पावर टू। तो ये आ गया मेरे पास thirty A square B square C square is the answer. अब लास्ट पार्ट सिंपल है, मेरे करने से पहले अगर आप कर पाए तो ये मान लीजिए आप प्रोडक्ट आसानी से सीख चुके हैं। यहां पे क्या है मेरे पास, m मल्टीप्लाई माइनस का एम एन और मल्टीप्लाई एम एन पी, तो क्या आंसर आ जाएगा। देखो बच्चों, m की पावर वन, यहां भी m की पावर वन, यहां भी m की पावर वन, तो कितने टाइम्स m है, थ्री टाइम्स, तो m की पावर थ्री। n देखो क्या है, यहां वन, यहां वन, तो n की पावर टू, और p अकेला है हमारे पास तो p, और साइन किसका रहेगा, माइनस का, तो माइनस का m cube n square p is the answer. तो ये हमारे पास क्या आ गई इनकी प्रोडक्ट्स। तो I hope आपको प्रोडक्ट करनी आसानी से आ गई होगी, मोनोमियल्स की हो, पॉलिनोमियल की हो, क्यूबिकल की हो, कुछ भी प्रोडक्ट दे रखी हो तो घबराना नहीं है, बस नेक्सा क्लासेस को आपको फॉलो करना है, क्योंकि आपके अपकमिंग क्लासेस 9th, 10th, 11th, 12th की वीडियो भी आपको इस चैनल पे मिल जाएंगी। Thank you students for watching Nexa classes video.